चिवनगंजमंडी थाना शेत्र के गांधी नगर में रहने वाली महीला को सौधी में रहने वाले पती दवारा तीन तलाक की धमकी देने का मामला सामने आया है पती की बेरुकी के बाद महीला को उसके सास ससूर और देवर देवरानी ने भी घर से निकाल दिया जब वह शिकायत करने थाने पहुजी तो ससुराल पक्ष के लोग घर पर ताला लगा कर चले गई इस पर पीडित महीना गांदी नगर सिर्थ अपने घर पर धरने पर बैठ गई गांदी नगर में रहने वाली समरीन खान ने बताया कि 11 साल पहले इमरान खान पिता इशाक खान से उसका निकाह हुआ था निकाह के कुछ समय बाद से पती नौकरी के लिए साओधी अरब चले गए एक दो साल में उजयन आते रहते हैं उसके दो बच्चे है चार महीने पहले पती आये थे और कुछ समय रहे कर वापस चले गए पती के साओधी जाने के बाद सास बूंदोवी ससुर इशाक खान देवर इर्फान खान और देवरानी शाइसता ने जगड़ा कर घर से निकाल दिया इस संबंद में जब पती से बात की तो उन्होंने तलाग की धमकी दी इसकी शिकायत लेकर समरीन चिमनगंज थाने पहुची तो सास ससुर और देवर देवरानी घर पर ताला लगा कर कोटा चले गए समरीन का कहना है कि उसके बच्चों के परिक्षा है और स्कूल बैक कपड़े सहित अन्य सामान घर में रखे हैं समरीन चार दिन से थाने के चक्कर लगा रही है इसके अलावा उन्होंने महीला थाना एस पी और सीम हेल्प लाइन पर भी शिकायत की लेकिन कोई कारवाही नहीं हुई इसके बाद समरीन शनिवार सुभा गांधी नगर सित अपने ससुराल के बाहर बच्चे को लेकर धरने पर बैट गई मेरे पुलिस वाले खुद लेकर गए थे यहां से पुलिस की मोजदगी में इनोंने ताले डाले और अंदर से ताला डालके बेठे तो और पीछे से भागे थे पुलिस ने भी देखा है और पती का नाम इमरान खान साओधी अरब यह उनका यही घर में जाती हुए मेरा घर चाहिए मेरा बच्चों के सब में रहना चाहती हुए मैं कर से कुछ भी कादम अगर मेरे को होता है मेरा बच्चों को तो उसके जुम्मेदार यह घर वाले हैं मेरा आदमी है सास तो सो रो देवर दिरानी